बाइब तो इसमें हम सेम नंबर को बताएंगे तो फ्रस्ट पार्ट में हैं माइनस 7 बाइट 21 तो यह जो माइनस 7 बाइट 21 है तो यह 7 के टेबल पे डिवाइट हो रहा है तो इसको कर देंगे माइनस 7 बाइट 7 और 21 बाइट 7 तो मैंने 7 को भी 7 से डिवाइट कर दिया और 21 को भी 7 से डिवाइट कर दिया तो यह कैंसल होके कितना है माइनस 1 तो यह कैंसल होके कितना है 3 अज़े 3 बाइट 9 यह कौन से टेबल पे कैंसल हो रहा है 3 के टेबल पे तो इसको भी लिखेंगे 3 बाइट 3 और 9 बाइट 3 तो यह आ गया 1 by तो इसको भी cancel किया 3 यहां पर cancel होके 1 तो यह आ गया 1 by 3 अब यह देखो यह negative है minus 1 by 3 यह positive 1 by 3 है तो इसका मतलब which is not the same rational number तो यहां लिख देंगे which is not the same rational number second part में देखते हैं तो यह 4 के table में cancel हो रहा है minus 16 by 20 तो इसको लिख देंगे minus 16 by 20 तो 4 से divide कर देंगे by 4 24 by 20 by 4 तो इसको जब cancel किया 4 4 का 16 minus 4 आ गया तो 4 5 का 10 answer है minus 4 by 5 तो नीचे बना दिया है 20 by 25 तो यह 5 के table में cancel हो रहा है तो इसको 5 से cancel कर देंगे 20 by 5 upon minus 25 by 5 तो यह cancel हो गया 5 4 का 20 5 5 का 25 तो यह आ गया minus 4 by 5 अब इस दोने दोनों का जए rational number है वो same दी होगे है तो यहां दिख देंगे which is same rational number third part में दिखते हैं यहां पे है minus 2 by minus 3 तो इसको हम minus 1 से divide कर देंगे तो यह आ जाएगा minus 2 by minus 1 minus 3 by minus 1 तो यह cancel हो कि कितना आ गया minus minus cancel हो गया 2 by 3 तो दूसरा number 2 by 3 दियो होगे है तो यह भी दोनों same है यहां पे लिख देंगे which is same rational number fourth part देखते हैं तो fourth part में minus 3 by 5 दियो होगे है तो यह तो cancel हो नहीं रहा तो इसको लिख देंगे सेटिट है minus 12 by 20 तो यह जो minus 12 by 20 है यह 4 के table से cancel हो रहा है तो इसको 4 से cancel कर देंगे by 4 कर देंगे 20 by 4 तो यह इसको cancel किया तो यह आ गया minus 3 इसको भी cancel किया तो यह आ गया 5 तो यह अंसर आ गया minus 3 by 5 और यह भी minus 3 by 5 है तो हम नहीं देंगे which is same rational number तो यह same rational number है आगे देखते हैं फिफ्ट पार्ट में तो यह 8 by minus 5 यह किसी किलगर में cancel नहीं हो रहा तो इसको यह ही छोड़ देंगे आदे हैं minus 24 by 15 तो यह जो minus 24 by 15 है यह 3 के टेबल से cancel हो रहा है तो यहां पर लिख देंगे by 3 और 15 के नीचे भी लिख देंगे by 3 तो इसको cancel कर देंगे 3 8 का 24 तो minus 8 3 5 का 15 तो यहां जाएगा 5 तो अंसर कितना है इसका भी 8 by minus 5 है और इसका भी minus 8 by 5 तो यह दो same rational number है तो लिख देंगे वीचे same rational number तो यह same है तो same rational number देखते हैं फोर्थ पार्ट तो यहां से clear हो रहा है कि यहां पर जो नंबस दियों में है वो किसी भी टेबल पे नहीं आ रहे तो यह भी same rational number नहीं है तो यहां लिख देंगे which is not same rational number आगे इसका 7th पार्ट देखते हैं तो 7th पार्ट में है minus 5 by minus 9 तो इसको भी हम multiply कर देंगे 1 से और नीचे वाले को भी 1 से कर देते हैं तो यह आ गया minus 5 by minus 9 और नीचे वाला जो नंबर है वो 5 by minus 9 है तो यह भी 1 से कर देंगे तो यहां पे जो नंबर आ रहे है यह तो minus minus plus positive नंबर आ रहा है एक negative नंबर आ रहा है तो हम लिखतेंगे which is not same rational number तो यह भी same rational नंबर नहीं है क्योंकि एक positive है और एक negative है